अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं Syed Omar Farooq अपने चैनल Omar Speaks की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों आज की एपिसोड भी हज और उम्रा स्पेशल एपिसोड है और इस वीडियो में मैं आपके पास सामने कुछ अपडेट्स भी पेश करूंगा, कुछ फेक न्यूज़ हैं उसके बारे में भी क्लैरिटी दूंगा और आ, कुछ क्वेश्चंस हैं आपके उनका भी आंसर करूंगा। तो इस वीडियो को ज़रा कंप्लीटली देखिएगा। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे सिर्फ इतनी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हज और उम्रा से रिलेटेड लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन से वाकिफ़ रहना चाहते हैं तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब के बटन पे अभी क्लिक कर दें और वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक भी ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि आपकी थोड़ी सी मोटिवेशन चाहिए होती है क्योंकि ये तमाम अपडेट्स आप लोगों तक पहुँचाने में। इसे दोस्तों बात कर लेते हैं कि क्वेश्चन आंसर क्या है। पहले तो क्वेश्चन ये है कि लोग पूछ रहे हैं कि आज का वीज़ा रेट क्या चल रहा है। तो वीज़ा का रेट जनाब सऊदी अरब का वो 820 रियाल के करीब पूरे पाकिस्तान से यही रेट चल रहा है और इसमें एयरलाइन टिकट शामिल नहीं है, ना ही होटल्स शामिल हैं। इसमें सऊदी अरब में जो ट्रैवल आपका होगा, जो बस यानी कि आपको सर्विस मिलेगी वो वो बिल्कुल शामिल है। इसके बाद कुछ लोग पूछ रहे हैं कि हज के 2023 के Expenses क्या होंगे, तो वो अभी तक क्लियर तो नहीं है, बट जो रफ आइडिया अब तक लगाया जा रहा है, जो एक अंदाज़ा है उसके मुताबिक आपको अगर गवर्नमेंट के थ्रू हज करना है तो वो आठ लाख तो अपने तैयार रखें बिल्कुल, और अगर आपने प्राइवेट के थ्रू करना है तो फिर आप दस लाख से ज़्यादा या दस लाख के करीब अपनी अमाउंट ये तैयार रखें, इंशाल्लाह आप हज ज़रूर कर लेंगे इतनी अमाउंट में। फिर अगर हम बात कर लें कुछ फेक न्यूज़ की, तो कुछ लोग ये फेक न्यूज़ स्प्रेड कर रहे हैं कि अनकरीब बिल्कुल नियर फ्यूचर में मताफ़ में सादा कपड़ों में तवाफ़ करने की इजाज़त मिल जाएगी। तो अभी तक ऐसा कुछ नहीं है, बट ये रिक्वायरमेंट रखी ज़रूर जा रही है। लोगों का बड़ा पुरज़ोर इसरार भी है, लोग रिक्वेस्ट भी कर रहे हैं कि सिर्फ एहराम वालों को यानी कि सिर्फ उम्रा वालों को नीचे मताफ़ में तवाफ़ करने की इजाज़त मिल रही है, बल्कि सबको लोगों को मिलनी चाहिए जो सादा कपड़ों में भी हो। तो अभी ऐसी कोई बात है नहीं, रिक्वेस्ट ज़रूर है, बट जो अंदाज़ा यही है कि रमज़ान से पहले तो शायद ये रिस्ट्रिक्शन ना हट सके, क्योंकि कोविड की भी रीज़न है और थोड़ा सा वो रश भी वहाँ से कम करना चाहते हैं। तो अगर नेक्स्ट Update की मैं बात करूँ तो कुछ लोग पूछ रहे हैं कि क्या अभी भी रियाज़ुल जन्ना में नवाफ़िल अदा करने के लिए क्या हमें परमिट लेना ज़रूरी है? तो जी बिल्कुल आपको परमिट लेना पड़ेगा और ये परमिट आप कहाँ से ले सकते हैं? तवक्कलना ऐप से भी ले सकते हैं और नुसुक ऐप से भी ले सकते हैं। पहले एतमरना ऐप होती थी, बट अब उसको Update करके नुसुक ऐप कर दिया गया, तो आप वहाँ से भी परमिट ले सकते हैं। तो लोग ये भी पूछ रहे हैं कि क्या हम उस परमिट को कैंसिल भी करवा सकते हैं? तो कैंसिल करने की ऑप्शन नहीं है रियाज़ुल जन्ना में नवाफ़िल अदा करने की। तो ये बात अपने माइंड में रखिएगा कि जब भी परमिट लें तो उसको प्रॉपरली आप मैनेज करें, सही टाइम पर वहाँ पहुँच जाएँ। और फिर जो ख़वातीन हैं और जो मर्द हैं, मेल और फीमेल दोनों के लिए सेपरेट टाइमिंग्स हैं, वो आप लोग बहुत बेहतर जानते हैं कि वो किस टाइम में दोनों नवाफ़िल अदा कर सकते हैं। तो अपने लिए आप सेपरेट सेपरेट परमिट ले सकते हैं। तो ये मेरी आज की कुछ अपडेट्स थी जो हमें सऊदी अरब से मिली हैं। तो अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। मुझे अगर उसके बारे में थोड़ा सा भी इल्म होगा तो मैं ज़रूर आपको रिप्लाई करूँगा या कहीं से कंफर्म करके आपको रिप्लाई कर दूँगा। चैनल पर अगर तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अपने अपने घर वालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।